हाई आप देख रहे हैं फंडू कंटेंट और मैं हूँ तुशाबा हैश्टाग मीटू मुमेंट काफी संसनी में है रोज एक नए खुलासे हो रहे हैं और इन खुलासों में बहुत ही बड़े संसकारी और पहुचे हुए लोग के नाम सामने आ रहे हैं जैसे कि सबसे पहले जिसे ये मुमेंट बॉलीवोड में चालू किया था तनुश्रीदत्ता जिन्होंने नाना पार्टेकर पे सेक्शुल हरस्मेंन का आरोप लगाया फिर उसके बाद आवाज उठाए विंता नंदा ने जो एक 90's के शो की डारेक्टर है चुकी है जिसके लीड थे आलोगनाथ जिन्होंने विंता नंदा को सेक्शुल हरस ही नहीं पर रेप भी किया था विंता नंदा के सपोर्ट में आलोगनाथ के खिलाफ और दो औरतों ने भी आवाज निकाला जिनकों भी आलोगनाथ ने सेक्शुल हरस किया था संधिया मिर्दुल और दिपिका आमिन ने ट्विटर के जरिये आवाज उठाया आलोगनाथ के खिलाफ ये सब को लेके आलोगनाथ का स्टेटमेंट था कि ना ही मैं इंकार करूंगा ना ही अपनाऊंगा डारेक्टर विकास भेल पे भी कंगना ननौत ने इल्जाम लगाया है कि क्वीन मूवी के टाइम विकास कंगना के काफी कर्यव आ जाते थे बहाने से इतना ही नहीं एमजे अकबर जो मेंबर ऑफ पार्लिमेंट है उन पे भी कम से कम दस औरतों ने सेक्शुल हरस्मेंट का इल्जाम लगाया है हाश्टाग मीटू मूमेंट की वज़े से हाश्टाग मीटू मूमेंट काफी जाने माने लोगों का परदाफाश कर रहा है जाहे वो अक्टर हो डायरेक्टर हो या पॉलिटेशन हो या कोई बॉलिवूड का सेलिब्रेटी हो अगर आप ये मूमेंट के और भी अपडेश जानना चाहते हैं तो हमें सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, कॉमेंट करिए और शेयर करिए